मरकुस रचित सुसमचार आठवा अध्याए उन दिनों में जब फिर बड़ी भीड इखटी हुई और उनके पास कुछ खाने को न था, तो उसने अपने चेलों को पास बुला कर उनसे कहा, मुझे इस भीड पर तरस आता है, क्योंकि ये तीन दिन से बराबर मेरे साथ हैं, और उनके पास कुछ भी खाने को नहीं, यदि मैं उन्हें भूका, घर भेज दूँ, तो मार्ग में ठक कर रह जाएंगे, क्योंकि इन में से कोई कोई दूर से आए हैं, उसके चेलों ने उसक कोई कहां से लाए की अतरुपत हो, उसने उनसे पूछा, तुमारे पास रोटियां कितनी हैं, उन्होंने कहा साथ, तब उसने लोगों को भूमी पर बैठने की आग्या दी, और वे साथ रोटियां ली, और धन्यवात करके तोड़ी, और अपने चेलों को देता गया, कि वे उनके आगे रखें, और उन्होंने लोगों के आगे परोस दिया, उनके पास थोड़ी सी छोटी मचलियां भी थी, और उसने धन्यवात करके उन्हें भी लोगों के आगे रखने की आग्या दी, सुवे खाकर तुप्त हो गए, और शेश टुकणों के साथ टोकरे भर कर को चला गया, फिर फरीसी निकल कर उससे वाद विवात करने लगे, और उसे जाचने के लिए उससे कोई स्वरगी चिन्ह मांगा, उसने अपनी आत्मा में आह मार कर कहा, इस समय के लोग क्यों चिन्ह ढूरते हैं, मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि इस समय के लोगों को कोई च चड़ गया और पार चला गया, और वे रोटी लेना भूल गए थे, और नाव में उनके पास एक ही रोटी थी, और उसने उन्हें चिताये कि देखो, फरीसियों के खमीर और हिरोदेश के खमीर से चौकस रहो, वे आपस में विचार करके कहने लगे, कि हमारे पास तो रोट पास रोटी नहीं है, यह जानकर ईश्यों ने उनसे कहा, तुम क्यों आपस में यह विचार कर रहे हो, कि हमारे पास रोटी नहीं, क्या अब तक नहीं जानते और नहीं समस्ते, क्या तुम्हारा मन कठोर हो गया है, क्या आखें रखते हुए भी नहीं देखते, और कान रख बिखते हुए भी नहीं सुनते, और तुम्हें स्मरण नहीं कि जब मैंने पांच हजार के लिए पांच रोटी तोड़ी थी, तो तुमने टुकडों की कितनी टोक्रियां भर कर उठाई, उन्होंने उससे कहा बारह टोक्रियां, और जब चार हजार के लिए साथ रोटी थी, तो तुमने टुकडों के कितने टोक्रे भर कर उठाई थे, उन्होंने उससे कहा साथ टोक्रे, उसने उनसे कहा, क्या तुम अब तक नहीं समझते, और वे बेचसदा में आये, और लोग एक अंधे को उसके पास ले आये, और उससे बिंती की कि उसको छुए, वे उस अंधे में थूक कर उस पर हाथ रखे, और उससे पूछा, क्या तू कुछ देखता है? उसने आँख उठा कर कहा, मैं मनुश्यों को देखता हूँ, क्योंकि वे मुझे चलते हुए दिखाई देते हैं जैसे पेड, तब उसने फिर दोबारा उसकी आँखों पर हाथ रखे, और उस गाओं के भीतर पाओं भी न रखना, यिश्यो और उसके चेले कैसरिया फिलिप्पी के गाओं में चले गए, और मार्ग में उसने अपने चेलों से पूछा कि लोग मुझे क्या कहते हैं, उन्होंने उत्तर दिया कि योहन्ना बप्तिस्मा देने वाला, पर कोई-कोई एलि तू मसी है, तब उसने उन्हें चिता कर कहा कि मेरे विश्य में यह किसी से न कहना, और वे उन्हें सिखाने लगा कि मनुष्य के पुत्र के लिए अवश्य है कि वे बहुत दुख उठाए, और पुरनिये और महायाजक और शास्त्री उससे तुछ समझ कर मार डालें और वे चेलों की और देखकर पत्रस को जड़क कर कहा कि हे शतान मेरे सामने से दूर हो, क्योंकि तू परमेश्वर की बातों पर नहीं, परंतु मनुष्यों की बातों पर मन लगाता है। उसने भीड को अपने चेलों समेत पास बुला कर उनसे कहा, जो कोई मेरे पीछे आना चाहे वे अपने आपे से इंकार करे और अपना क्रूस उठा कर मेरे पीछे हो ले, क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वे उसे खोएगा, पर जो कोई मेरे और सुसमचार के लिए अपना प्राण खोएगा, वे उसे बचाएगा, यदि मनुष्य सारे जगत को उसे और मेरी बातों से लजाएगा, मनुश का पुत्र भी जब है पवित्र दूतों के साथ अपने पिता की महिमा सहित आएगा, तब उससे भी लजाएगा.